गवाना शुरुआत में उनको बैकफुट पे लेके जाता है। एफएस भी यहाँ पे बैकफुट पे जा चुके हैं। एक प्लेयर वो ऑलरेडी गवा चुके थे। एक और प्लेयर को Clutchgod के द्वारा नॉक करा जाता है और उनको भी फिनिश मेरे ख्याल से यहाँ पे कर दिया जाएगा। ओपन में वो फंसे हुए ज़रूर आपको देखने को मिलते हैं। जी गॉड जो नॉक थे, उनको रिवाइवल मिल जाएगा। Clutchgod अपने नॉक को फिनिश करने के लिए काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ते हुए आपको नज़र आ जाएँगे। मेजी के फोर्टी सेवन अभी के लिए ब्रिज के ऊपर नॉक है। एफ़ एस स्पोर्ट्स आखिरी पेज पे देखने को मिलते हैं। क्या लगता है मेजी, क्या आज कोई मिरेकल आ सकता है? क्या कोई ऐसी टीम बनेगी जो आखिरी पेज से उभर के बीच वाले पेज पे जाए?
मैं जिस तरीके से फ़िलहाल के लिए गेम चल रहा है, मैं मानता हूँ कि रिवेंज, एनिग्मा फॉरएवर, ये सारी ऐसी टीम्स हैं जिनको हम वहाँ पे जाते हुए देख सकते हैं। अगर बात करेंगे एक और टीम की, मोस्ट प्रोबेबली ऊपर की जो चार टीम है जिनके पास अड़सठ अंक तक के पॉइंट्स आपको देखने को मिल रहे हैं, मोस्ट प्रोबेबली मुझे लगता है वो बड़े आसानी से पहुँच भी सकते हैं, बट हाँ कंसिस्टेंट उनको खेलना पड़ेगा। GodLike की बात करी जाए, दो फिनिशेस निकाल चुके हैं एफएस, एक बार फिर से अपने दो प्लेयर के साथ आगे बढ़ेगी। दिक्कतें बहुत ज्यादा हैं। क्लच की बात करें वो मौजूद रहेंगे। पिछले मैच में क्लच को हमने पहले एलिमिनेट होते हुए देखा था, इस बार क्लच मौजूद रहेंगे, बट एक्सप्लिसिट वो यहाँ पे डाउन कर दिया जाएँगे, उनके साथ ही वो भी डाउन हो चुके।
आ ज़रूर सकते हैं, बट तभी के लिए team Exo versus God like आपको देखने को मिल सकता है। GodLike की टीम काफ़ी तेज़ी से अग्रसर ज़रूर है। देखते हैं क्या वो किसी प्लेयर को स्पॉट कर पाते हैं। देखिए, ये जो माउंटेन रीजन है ना, थोड़े से रिस्की रहते हैं, क्योंकि दूर दूर से भी आपके शॉट्स, आपके ऊपर शॉट्स आते ज़रूर हैं। सानोक के मैच के अंदर तो थोड़ा सा आप मूवमेंट के साथ ही आगे चलते हैं। अभी के लिए अगर बात की जाए, स्नैक्स को स्पॉट करा जाता है, काफ़ी आसान यहाँ पे नॉक होने वाला है। जी हाँ, काफ़ी आसानी से नॉक करा, काफ़ी आसानी से फिनिश भी मिल जाएगा। Team Exo straight away on the back foot.
Exo को पहला पायदान चाहिए, कैसे भी करके उनको पहला पायदान चाहिए, वो चाहते हैं। कल के दिन पे हमने उनको उसी तरीके से खेलते हुए देखा है। फेयर्स की बात करें वो यहाँ पे लेट गए हैं, इंतजार करेंगे सामने बाकी सारे प्लेयर्स का खड़े होने की जरूरत नहीं थी। क्या वहाँ पे किसी ने स्पॉट किया? I guess किसी ने तो स्पॉट किया होगा। जी नहीं, किसी ने वहाँ पे स्पॉट नहीं किया, अब तो स्पॉट कर ही सकते थे। <laughs> ग्रेनेड का इस्तेमाल किया जाएगा, बट चलिए एक को तो नॉक करेंगे, नियो को डाउन किया गया, बट खुद को नहीं बचा पाएँगे।
What?
फेस डाउन खत्म। बट वहां पे जली की बात करें, उन्होंने डेस्ट्रो को डाउन किया। ओआर वर्सेस केमिनी स्पोर्ट्स चलता हुआ पिछले मैच का जो बदला है वो ओआर जरूर केमिनी स्पोर्ट्स से निकाल सकती है।
जी हाँ, देखिए बदला लेने का मौका तो उनको मिलेगा, बट यहाँ पे मुझे लगता था कि फियर्स अगर नेड दूर हुए हैं, लेकिन जोकर बचे हुए हैं। देखते हैं कितने ज्यादा वो वैल्यू निकाल पाएंगे।
हिटमैन
एफएस के हिटमैन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, बट GodLike को सरप्राइज मिल सकता है। पहले फियर्स थे उनके सामने जो अकेले प्लेयर थे, अब हिटमैन है जो अकेले प्लेयर हैं जो सरप्राइज देने की कोशिश कर जरूर सकते हैं, लेकिन वो जोन के बिल्कुल एज पे खेलते नजर आएंगे। Clutchgod को इजी नॉक एंड फिनिश यहाँ पे दिया जा सकता है। नियो भी यहाँ पे आते हुए आपको नजर आ जाएंगे। क्या लगता है मेजी, क्या कुछ मूव किया जाएगा?
मूव करने की जरूरत ना पड़े तो उनके लिए ज्यादा बेहतर। हिटमैन यहाँ पे डाउन करते हुए नियो को, बट जी गॉड ऊपर मौजूद थे। ओके चलिए Clutchgod ने वो आखिरी फिनिश निकाला और इसी के साथ पंद्रहवें स्थान पे एफएससी स्पोर्ट्स बाहर।
आपको नजर आएगी ओआर के ऊपर हैदराबाद हाइड्रास भी वहीं पे है। एक थ्री वे बैटल आपको देखने को मिल सकता है।
वार का एक अकेला प्लेयर बचे हुए थे आरू, वो वहां से निकल गए, उनको प्लेसमेंट पॉइंट चाहिए। आदित्य यहाँ पे खत्म होते हुए हैदराबाद हाइड्रास मुश्किलों में ज्यादा। कैरी की बात करें उनकी एचपी डाउन है। मैंटी कोशिश करेंगे एक और ग्रेनेड करने की, उससे पहले जी गॉड का ग्रेनेड आएगा। मैंटी डाउन, कैरी उन्होंने अभी तक अपने आप को हील नहीं करा, बट मैक्सी की बात करें उन्होंने भी एक ग्रेनेड कुक करना चालू किया। चलिए उसको कैंसिल करेंगे। मैक्सी मोस्ट प्रोबेबली वहां पे रिवाइव करने की कोशिश कर सकते हैं मैंटी को। जी जी गॉड एंड बाकी सारे प्लेयर्स की बात करें, सात टोटल फिनिशेस आपको देखने को मिलने वाले। मैंटी खत्म, मैक्सी की बात करी जाए अभी वहां पे मौजूद रहेंगे। कैरी दूसरे साइड पे है तो जरूर, पर पैराडॉक्स एक बार फिर से डाउन किए गए डेल्टा पीजी के द्वारा और अब बचाए नहीं जा पाएंगे।
वाओ
डाउन मैक्सी, वो भी डाउन होते हुए लास्ट प्लेयर बचेंगे कैरी। अपनी टीम से देखना पड़ेगा कितना ज्यादा दूर तक वो लेके जा सकता है अपनी टीम को। GodLike सात फिनिशेस के साथ अगर हैदराबाद हाइड्रास यहां खत्म हुई तो नौ फिनिशेस आपको देखने को मिलने वाले हैं GodLike के पास।
जी हाँ, देखिए एक्सपीरियंस का पूरा पूरा फायदा यहाँ पे उठाते नजर आए। जहां भी वहां पे नेड जा सकता था, जहां भी प्लेयर हो सकता था, वहां पे नेड गया, नॉक मिला, रश करा और काफी आसान फिनिश मैं कहना चाहूंगा GodLike अपने खाते में डालती।
खत्म।
बट कैरी का जो फिनिश है ना, हाइड्रा के लेजेंड लेके जाते हैं। GodLike को वो मिला नहीं, बट आठ फिनिशेस उनके हो चुके हैं। That's a good thing. Zone के अंदर जाने की कोशिश, गिल बहुत ही ओपन एरिया में अगर कोई स्पॉट करता है तो उनको नॉक या फिनिश यहाँ पे मिल जरूर सकता है। सेंसे मीन वाले वहां पे नॉक हो चुके हैं, तो एक्सो के भी बस एक प्लेयर बचेंगे। सेंसे से वो काफी दूर है तो रिवाइवल देना पॉसिबल नहीं रहेगा। गिल को जोन में जाना है। डार्क लॉर्ड वहां पे मेरे ख्याल से हील बैटल के लिए बिल्कुल तैयार है। शैडो थोड़ा सा एडवांस पोजीशन वहां पे ले चुके हैं। पंक एक नॉक जरूर निकालते हैं। लास्ट प्लेयर बचे जरूर हैं, फर्स्ट एड ज्यादा उनके पास है नहीं। जोन के बाद वो फंस चुके हैं, ज्यादा देर सर्वाइव करना मुश्किल हो जाएगा उनके लिए।
अभी देखना यह है कि सर्कल कहाँ पे है, क्योंकि अभी तक हमने ज्यादा सर्कल पे दिखा निगाहें अपनी दौड़ाई नहीं है। डायनामाइट की बात करें, उन्होंने कैनारी को यहाँ पे डाउन किया। शैडो लास्ट प्लेयर बचे हुए अपनी टीम से। मोस्ट प्रोबेबली ClutchGod ने उनको देखा, जी नहीं, ClutchGod ने बिल्कुल नहीं देखा शैडो को। आवाज आई जरूर होगी, अकेले नहीं है, एक और प्लेयर एंटिटी के आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। नियॉन की बात करें, उन्होंने डेल्टा पीजी को डाउन किया। जैक्सन नियो के द्वारा डाउन किया गया। शैडो की बात करें, वो भी यहाँ पे खत्म हो गए। नियो अपने आप को हील करेंगे, दो फर्स्ट एड एसएन से खत्म हुए। पंक मोस्ट प्रोबेबली वो भी खत्म हो सकते हैं, बट जैक्सन वो डाउन हो गए। शैडो की बात करें, वो भी खत्म हो गए। आर स्पोर्ट्स के प्लेयर सामने मौजूद रहेंगे। गुनू उनको स्पॉट किया गया नियो के द्वारा, बट उनको भी सर्कल के अंदर निकलना पड़ेगा। हाइड्रा पर वहां पे डाउन किया गया। डेल्टा पीजी प्ले जोन के बाहर डाउन देखते देखते हाइड्रा की स्क्वाड ताश के पत्तों की तरह इस वक्त बिखर जरूर रही है। बट अगर सर्कल की बात करेंगे तो आर स्पोर्ट्स के प्लेयर आपको सर्कल के अंदर देखने को मिलने वाले। केमिन स्पोर्ट्स जस्टिन, हर कोई प्लेयर जोन के बाहर इस वक्त डाउन होता हुआ। दस टोटल फिनिशेस GodLike के पास। बड़ा सर्कल देखें किसी के पास नहीं, बट हाइड्रा ऑफिशियल what वो एलिमिनेट हो गए। उनके पास पूरा सर्कल था, मात्र दो फिनिश। और आप देखें दसवें या ग्यारहवें स्थान पे बाहर एक और निराशाजनक प्रदर्शन।
जी हाँ, निराश तो जरूर होंगे अपने प्रदर्शन के साथ। I think थोड़ा सा बेहतर वो यहाँ पे खेल सकते थे, जोन का एडवांटेज वो लेते तो ज्यादा बेहतर होता। ग्लोबल स्पोर्ट्स के जोकर भी मेरे ख्याल से यहाँ पे जोन का शिकार होते आपको नजर आ जाएंगे। रॉबिन हील बैटल करते दिखेंगे, बट साथ ही साथ अगर यहाँ पे बात करें रॉबिन की फर्स्ट एड की, वो ज्यादा बची नहीं है मेजी, तो वो भी काफी जल्दी खत्म होते आपको नजर आ सकते हैं। डेढ़ सौ मीटर जाना है, पॉसिबल मेरे ख्याल से यहाँ पे होने नहीं वाला। क्या क्रेट्स हैं, क्या कोई फर्स्ट एड उनको सप्लाई मिल सकती है? जी नहीं, कोई सप्लाई नहीं मिलेगी, खत्म होते वो भी नजर आएंगे। बट जाने से पहले जरूर कुछ धमाका कर सकते हैं।
ओह ट्वेंटी
बट एस ब्लैक जो कप्तान है हैदराबाद हाइड्रास के आखिरी प्लेयर बच्चे अभी तक यहाँ पे जरूर हैं, बीस फर्स्ट एड उनके पास। बट यहाँ पे GodLike they are looking really good. आज धमाके की तलाश में थी GodLike, वो धमाका उनको मिलता हुआ।
जी बिल्कुल, एक प्लेयर को डाउन किया है, गुनू डाउन है, कैनारी एंड जादू दो प्लेयर बचेंगे अपनी टीम से। देखना पड़ेगा कितने और फिनिशेस वो निकाल सकते हैं। जी गॉड को आप देखें बमबारी करते हुए दिखाई देंगे, इतना ज्यादा ग्रेनेड्स उन्होंने आगे के साइड पे फेंका है, कोई जाने की कोशिश भी नहीं करेगा, रिवाइव करने की कोशिश भी नहीं रहेगी। अलादीन लास्ट फर्स्ट एड उनके पास है, एयर ड्रॉप मौजूद रहेगा, क्या पता वहां से भी एक फर्स्ट एड उनको मिल जाए, बट पहले से ही वो लूटेड था। अलादीन किस्मत थोड़ी सी खराब, वो जो फर्स्ट एड मिल सकता था वो उन्हें मिला नहीं। बैंडेज का इस्तेमाल करेंगे, कुछ खास उपयोग उसका रहेगा नहीं। सेवन सी इसी के साथ छठे स्थान पे बाहर, बट जादू उन्होंने गुनू को एक्चुअली में रिवाइव करना शुरू कर दिया है। ग्रेनेड आया जी गॉड के पास, अपने आप को हील करेंगे, थोड़ा पीछे निकलना पड़ेगा। डार्क लॉर्ड वो भी हील करने, कर रहे हैं, देखना पड़ेगा डार्क लॉर्ड के पास कितने ज़्यादा फ़र्स्ट एड है। कैनारी का एक बढ़िया मॉली जी गॉड डाउन और अब मुकाबला थोड़ा कड़ा, क्योंकि आर स्पोर्ट्स के पास तीन प्लेयर हैं GodLike तीन प्लेयर के साथ बट इस वक्त एक प्लेयर उनका डाउन है बट एमओएम थर्ड पार्टी करने को तैयार।
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि एमवाईएम के पास जोन का एडवांटेज है। साथ का यहाँ पे मोलेटोव आएगा, गुनू को यहाँ पे नॉक करा जाएगा एक बार फिर से। अब आर स्पोर्ट्स के पास सिर्फ़ दो ही प्लेयर बचे हैं। GodLike का जो प्लेयर नॉक हुआ था, उनको रिवाइवल मिल ज़रूर जाएगा बट जोन में जाना एक बहुत कड़ी चुनौती यहाँ पे बन जाती है। मेम के पास एडवांटेज पूरा पूरा देखने को मिलता है बट मेम को थोड़ा संभलना पड़ेगा जिस एरिया पे वो वहाँ है। दो टीमें उनके ऊपर आक्रमण करने की कोशिश कर सकती हैं। एक प्लेयर को उन्होंने पीछे रखा हुआ था पहले, बट वो भी अब यहाँ पे मिलते जुड़ते नज़र आपको आ जाएँगे। नियॉन जंप स्पॉट करने की कोशिश ज़रूर करते हैं। को यहाँ पर नॉक करा जाता है कैनरी के द्वारा और खत्म भी कर दिया जाएगा। नाउ दो ही प्लेयर बचे हैं आर स्पोर्ट्स के पास, दो ही प्लेयर बचे हैं GodLike के पास और टीम में हम एक चिकन की तरफ़ बढ़ता हुआ।
मेहम, जिन्होंने हमने देखा था किस तरीके से उन्होंने पहले मिरामार में चिकन निकाला था, फिर हमने रैंगल में उनको चिकन निकालते हुए देखा, बट Clutchgod की बात की कैनारी को उन्होंने डाउन किया, गुनू डाउन, लास्ट प्लेयर बचेंगे जादू अपनी टीम से, एक बढ़िया ड्रॉप शॉट की कोशिश थी, गिल के द्वारा कामयाब नहीं हो, बट मोस्ट प्रोबेबली जादू प्ले जोन के बाहर डाउन हो गया, फिर किसी ने उनका फिनिश निकाला, बट Clutchgod वो भी डाउन हो गए, जादू प्ले जोन के बाहर खत्म हो गए थे।
रिवाइवल
एमओएम चारों प्लेयर को सर्वाइव कराते हुए अब निकालेंगे विनर चिकन डिनर, क्योंकि बाकी के जो दो खिलाड़ी हैं वो सर्कल के बाहर। डार्क लॉर्ड इस वक्त उनके पास फ़र्स्ट से ज़्यादा है, इस ब्लैक मात केवल दो फ़र्स्ट एड, इसी के साथ वो खत्म हो जाएँगे। बट एम वाई एम की स्क्वाड, चलिए जिस तरीके से हमने सेकंड डे पे उनका डोमिनेशन देखा था, एक और बार बढ़िया गेम, फिनिशेस उन्होंने अच्छे खासे निकाले ज़रूर हैं। इस ब्लैक चार और उनके पास फ़र्स्ट एड थे, बट मुझे लगता है कि लेट हो गए, उनको मौका नहीं मिलेगा और इसी के साथ वो खत्म हो गए। बट डार्क लॉर्ड फिनिशेस उन्होंने देखे होंगे और इस वक्त इमोट्स वगैरह चलने चाहिए। मौली अपने ही प्लेयर को डाउन कर दें।
कर दीजिए ऑलरेडी ऑन फायर यहाँ पे मेहम नज़र आई है, जिस तरह से वो यहाँ पे खेलते हमें दिखे हैं बट GodLike भी काफ़ी अच्छा खेलते हुए नज़र आई है इस मैच के अंदर, जिस तरह से खेल रहे थे। मैं हैरान हुआ वहाँ पे गुन्नू को एक और बार रिवाइव करा गया था वहाँ पे खत्म होने से पहले, मुझे लगा वो पॉसिबल हो ही नहीं पाएगा बट रिवाइवल मिला, आगे जाने की कोशिश करी बट जादू जोन का शिकार होते नज़र आए।
जी।
टीम हैदराबाद हाइड्रास की भी मैं यहाँ पे तारीफ़ करना चाहूँगा। बहुत खतरे में वहाँ पे ज़रूर फंस चुकी थी। आखिरी प्लेयर बचे थे जो अपनी टीम के लिए थर्ड पोजीशन लेके आए। That's a good I think effort coming in from Hyderabad Hydras but finally थोड़ा सा मज़ा तो यहाँ पे करा ज़रूर जा रहा है।
What?
डार्क लॉर्ड आगे जाने की कोशिश करते हैं। क्या यहाँ से किसी को स्पॉट कर पाएँगे? 142 मीटर ज़रूर है। अगर किसी नॉक प्लेयर को स्पॉट करते हैं तो फिनिश भी कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
धीरे धीरे स्लोली स्टेडली आगे जाने के एक और अंक अपनी टीम के लिए निकाल सकते हैं।
मैं देख रही ये रहा था कि डार्क लॉर्ड वो जो अपने प्लेयर को उन्होंने पानी में भेजा था कि क्रिएट से फ़र्स्ट एड निकाल के लाएँ, उस चीज़ से उनको फ़ायदा मिला कि 12 प्लेसमेंट अंक तो उनको मिलने वाले। क्या यहाँ पे किसी को नॉक वो कर पाएँगे, डैमेज देने की कोशिश रहेगी, बट ये फिनिश अपना ना दे किसी को तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। सात को उन्होंने डाउन किया, फिनिश करने की कोशिश रहेगी, बट चलिए डार्क लॉर्ड प्ले जोन के बाहर डाउन होंगे वो फिनिश उन्होंने एमओएम को दिया भी नहीं, बट टीम में है एक बढ़िया गेम उनका चलता हुआ छह।